हेलो दोस्तों, जय हिंद। आइए हम लोग बात करते हैं आज Geography के ऊपर और Geography को कैसे स्टार्ट करना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके बारे में हम जानेंगे। और Geography को कैसे लाइक आसान बनाया जाए कि किसी भी स्ट्रीम का बच्चा Geography पढ़ने से पहले उसको ये ना सोचे कि यार Geography तो हमारा सब्जेक्ट नहीं है, Geography हम कैसे पढ़ेंगे, Geography कवर कैसे होगी, ठीक है। तो इतना आसान पैटर्न बना लीजिए किसी भी सब्जेक्ट को कि वो आपको बड़ी ही ईजिली समझ में आए और आप उस पर काम कर सकें। तो मैं आपको बता दूं Geography स्टार्ट करने से पहले कि अगर Geography स्टार्ट करनी है आपको तो उसमें सबसे पहली बात आपको याद रखना है कि Geography दो पार्ट्स में डिवाइड करिए, एक वर्ल्ड Geography डिवाइड करिए और एक इंडियन Geography डिवाइड करिए, ठीक है ना। एक विश्व भूगोल हो जाएगा और एक भारतीय भूगोल हो जाएगा। अगर आप ऐसे दो भागों में डिवाइड कर लेते हैं तो आपके लिए आसान हो जाएगा। अच्छा चलिए, ये शुरू करने से पहले अगर मैं आपसे कुछ देशों के नाम लूँ और पूछूँ कि ये देश कहाँ पर हैं या किस कॉन्टिनेंट में हैं, तो मोस्टली बच्चा जो होता है उसको ये पता होता है कि कॉन्टिनेंट्स कौन-कौन से हैं, ठीक है। लेकिन उस बच्चे को ये नहीं पता होता है कि कॉन्टिनेंट में किस कॉन्टिनेंट में कौन सी कंट्री होती है। तो अगर इस बात की जानकारी उसको हो जाए तो काफ़ी हद तक उसकी Geography आसान हो जाती है, क्योंकि हमें पता है कि इस विश्व में बहुत सारे ऐसे देश हैं जो छोटे से लेकर के बड़े तक हैं, जिनके बारे में हमें अवेयरनेस नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर हम इनको अगर कुछ भी ऐसा कुछ प्लान करते हैं या इनको हम करना चाहते हैं तो सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि कौन से देश जो अक्सर न्यूज़ में रहते हैं, अक्सर लाइक नोन रहते हैं, तो वो उनके बारे में एटलीस्ट हमें पता होना चाहिए, क्योंकि वे जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस बनते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एग्जाम्स में ही आपसे पूछे जाएं, ये क्वेश्चंस आपसे कहीं भी डिबेट में या डिस्कशन में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं सीधे पॉइंट पर आकर के, और पॉइंट पर आएंगे तो हमें सबसे पहले ये जानना पड़ेगा कि हमारे पास सात कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये भी नहीं पता है कि कितने कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है। हमने लाइक बचपन की क्लासेस में ये पढ़ा है कि हमारे पास सात कॉन्टिनेंट्स हैं, ठीक है। अब उन कॉन्टिनेंट्स के अगर नाम याद नहीं है तो मैं आपको एक एक करके उन कॉन्टिनेंट्स के बारे में बताऊंगा, लेकिन पहली प्रायोरिटी आज मेरी कॉन्टिनेंट की होगी जो कि Asia का है, ठीक है ना। तो सात कॉन्टिनेंट्स में से एक कॉन्टिनेंट पर हम आज चर्चा करेंगे जो कि Asia का है। वो ये Asia हमें इंडिया की Geography से रिलेट करता है, तो इसलिए हमारी पहली प्रायोरिटी होगी सारी बातें Asia के बारे में जान लेना, चाहे एक वीडियो में हो, चाहे दो वीडियो में हो, चाहे तीन वीडियो में हो। तो आइए हम इस वीडियो के अंदर Asia से संबंधित बात करते हैं। और Asia पर अगर हम बात करते हैं तो सबसे बड़ी बात यह है कि Asia the world's largest continent है, है ना। ये विश्व का सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट, यानी कि सात कॉन्टिनेंट्स में अगर कोई सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है तो वो Asia है। अब इसको लाइक लार्जेस्ट बनाने का मुख्य कारण क्या है, तो इसका मुख्य कारण है लैंड एरिया और पॉपुलेशन। इसकी पॉपुलेशन और कॉन्टिनेंट्स के मुकाबले कई हद तक ज़्यादा है, ठीक है ना। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन एशियन कंट्रीज़ के अंदर है और सबसे ज़्यादा ज़मीन एशियन कॉन्टिनेंट के पास है। अगर हम इनको परसेंटेज में डिस्कस करें तो ये परसेंटेज में 29.9% है और ये one upon three of the whole land है, मतलब जितना भी ज़मीन है उसका एक तिहाई हिस्सा जो है वो एशियन कॉन्टिनेंट के पास है। अब आइए अगले पॉइंट पर आते हैं। अगला पॉइंट कहता है कि एशियन कॉन्टिनेंट में 48 कंट्रीज आती हैं, 48 कंट्रीज आती हैं एशियन कॉन्टिनेंट के अंदर, और जिनमें से तीन ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्रीज होती हैं, तीन ट्रांस कॉन्टिनेंटल होती हैं, ठीक है ना। अब ट्रांस कॉन्टिनेंटल क्या है इस बात को आप जान लीजिए। ट्रांस कॉन्टिनेंटल है बाउंड्रीज इन टू और मोर कॉन्टिनेंट्स, है ना। बाउंड्री जो है ना दो या दो से ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स के बीच में है, ठीक है ना। तो दो या दो से ज़्यादा कॉन्टिनेंट्स को डिवाइड करने वाली जो कंट्रीज़ हैं उनको हम ट्रांस कॉन्टिनेंट कंट्री कहते हैं। और एशिया के अंदर ऐसी तीन हैं। हम इस टॉपिक को अलग से डिस्कस करेंगे कि ट्रांस कॉन्टिनेंट क्या होता है। फिलहाल इसमें तीन जो है वो कजाकिस्तान है, कजाकिस्तान और इंडोनेशिया है और टर्की है, ठीक है ना। तो ये ट्रांस कॉन्टिनेंट है एशिया की, और उसमें भी आप समझिए कि ट्रांस कॉन्टिनेंट दो तरह के होते हैं, एक ऐसा होता है कॉन्टिगस होता है और एक नॉन कॉन्टिगस होता है। अब थोड़ा सा हम यहाँ पर जान लेते हैं कि कॉन्टिगस क्या है और नॉन कॉन्टिगस क्या है। तो कॉन्टिगस वो होता है जिसके पास ज़मीनी सीमा रेखा आ जाती है, ठीक है ना। आ, दो कंट्री, दो कॉन्टिनेंट है, दो कॉन्टिनेंट के बीच में कोई एक देश आ जाता है और उसका इसका भी हिस्सा उस देश के पास आ जाता है और इसका भी हिस्सा उस देश के पास आ जाता है, तो इसे हम कहते हैं कॉन्टिगस, ठीक है, ट्रांस कॉन्टिनेंटल, ठीक है ना। कॉन्टिगस ट्रांस कॉन्टिनेंटल की, की कहते हैं इसको। किसको? कि एक कॉन्टिनेंट ये आ गया, एक कॉन्टिनेंट आ गया और इसके बीच में कोई एक कंट्री आकर के फंस जाती है, तो इसे हम कहते हैं ट्रांस कॉन्टिनेंटल में कॉन्टिगस, ठीक है। और नॉन कॉन्टिगस क्या है? नॉन कॉन्टिगस होता है कि लाइक ये कंट्री और ये कंट्री है, यानी इसके अंदर पानी की सीमा रेखा है ना, इसके अंदर जलीय आ जाता है। यानी कि अगर हम कहें कि नॉन कॉन्टिगस क्या है तो ओवरसीज टेरिटरीज, तो जो भी ओवरसीज टेरिटरीज आती हैं इसके अंदर उसे हम कहते हैं नॉन कॉन्टिगस टेरिटरीज, ठीक है। इसको हम आगे डिस्कस करेंगे कंट्रीज़ के और कॉन्टिनेंट्स के एग्जाम्पल के साथ कि ऐसे कौन-कौन सी कंट्री है जो अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स के बीच में आ जाती हैं या ऐसे कौन-कौन से जलीय सीमा रेखाएं हैं जो इनके बीच में आ जाती हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा एशिया से संबंधित पांच मेजर रीजन्स ऑफ एशिया। पांच भागों में एशिया को आप बांट दीजिए, एशिया आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा। जब पांच भागों में बांटते हैं तो आपको मिलता है एक सेंट्रल एशिया, एक ईस्ट एशिया, एक साउथ एशिया, एक साउथ ईस्ट एशिया और एक साउथ वेस्टर्न एशिया। एक आपको और मिलेगा साइबेरियन रसिया, ठीक है ना, इसको हम साइबेरियन रसिया कहते हैं।
क्लियर है भाई? तो अब आ जाते हैं इस चीज़ को अगर डिस्कस करना है तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि ये आपका नॉर्थ है, ये आपका साउथ है, ये आपका ईस्ट है और ये आपका वेस्ट है, ठीक है। अब मान लीजिए कि एशिया जो कंट्री है उस एशिया में ये पूरा ही एशिया है, आप मान लीजिए पूरा एशिया है, ठीक है ना, क्योंकि किसी भी जगह पे आप खड़े हो जाते हैं वहाँ से ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ शुरू हो जाता है, तो ये एशिया है। तो अब इसमें साउथ एशिया क्या है, ये साउथ एशिया हो गया। अगर ईस्ट एशिया क्या है तो इधर की तरफ ईस्ट एशिया बन जाएगा। अगर मैं कहता हूँ सेंट्रल कौन सा है तो ये वाला हिस्सा सेंट्रल बन जाएगा, ठीक है। और वेस्टर्न, साउथ वेस्टर्न क्या हो जाएगा, ये वाला हिस्सा आपका साउथ वेस्टर्न हो जाएगा, ठीक है ना। इधर तो सेंट्रल के पास आ गया, ये साउथ वेस्टर्न का हिस्सा बन गया और ये आपका साउथ ईस्टर्न का हिस्सा बन गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप इस डायग्राम के हेल्प से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस साइड हमारा क्या आने वाला है। तो आइए सबसे पहले हम ईस्ट एशिया के बारे में बात कर लेते हैं। ईस्ट एशिया जो ईस्ट ऑफ सेंट्रल एशिया है, ये देखिए सेंट्रल एशिया है, सेंट्रल एशिया के ईस्ट में आता है ईस्ट एशिया। तो ईस्ट एशिया की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आने वाली कंट्रीज़, ये कंट्रियों के नाम आप याद रखिएगा, ये कंट्रियों के नाम अगर आप याद रखते हैं तो कहीं भी आप मार नहीं खाएंगे। तो अब इसमें अगर हम बात करते हैं तो ये चाइना है, मंगोलिया है, नॉर्थ कोरिया मिलेगा, साउथ कोरिया मिलेगा, जापान मिलेगा और हांगकांग मिलेगा, ताइवान मिलेगा और मकाऊ मिलेगा, ठीक है। तो ये आपके कॉन्टिनेंट्स, ईस्ट एशिया कॉन्टिनेंट के कंट्रीज़ हैं। कौन कौन से? China, Mongolia, North Korea, South Korea, Japan और हांगकांग, ताइवान और मकाऊ। अगर हम यहाँ से उठ करके सेंटर की तरफ आते हैं तो सेंटर में आपको तजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, ठीक है, तुर्कमेनिस्तान और किर्गिस्तान, ये सारे तान जो है ना, स्थान, स्थान से आप डिसाइड कर लेंगे, ये रहे स्थान, यहाँ मैंने रखे हुए हैं स्थान, ठीक है ना। तो स्थान वाले जितने भी कंट्रीज़ हैं वो आपके सेंट्रल एशिया में आते हैं, यानी एशिया के मध्य भाग में आते हैं, ठीक है। अब आते हैं यहाँ से, अगर हम बात करते हैं तो साउथ एशिया, तो साउथ एशिया यानी ये वाला हिस्सा। तो आपने देखा होगा, अ, वर्ल्ड के मैप पे कि इंडिया जो आता है वो नीचे यानी साउथ की तरफ आता है। तो साउथ एशिया में आने वाले देश, ठीक है ना। तो अगर आप इंडिया को ले लेते हैं और इंडिया से सटे हुए जितने भी देश आते हैं, ये हमारे क्या होगा, जब आप भारत का भूगोल पढ़ेंगे तो वहाँ पर इससे संबंधित क्वेश्चन आते हैं कि अगर इंडिया के जो भी, अ, लाइक इंटरनेशनल बाउंड्रीज हैं वो किन किन देशों की हैं, तो वो आपको सारे मिल जाएंगे साउथ एशिया के अंडर में, ठीक है ना। तो साउथ एशिया देखिए, साउथ एशिया के साउथ में अगर आप जाएंगे इधर, तो इधर, अ, अगर आप आएंगे, सॉरी साउथ का ना वेस्ट में अगर आएंगे तो इधर आपको अरेबियन सी मिलेगा और ईस्ट में आएंगे तो इधर आपको बे ऑफ बंगाल मिलेगा। क्या मिलेगा? बे ऑफ बंगाल मिलेगा। अब अगर हम आते हैं साउथ में, यहाँ से उतर के नीचे आएंगे तो आपको यहाँ मिलेगा इंडियन ओशियन, ठीक ना। तो आइए साउथ एशिया के देशों के नाम देख लेते हैं। तो इसको हम पहले साउथ एशिया में हमें पता है कि नीचे को सरकते हैं तो इंडिया आता है। अब इंडिया पकड़ लीजिए, इंडिया से ऐसे आप घूमते जाइए क्लॉकवाइज में तो पाकिस्तान आएगा, अफगानिस्तान आएगा, ठीक है। इधर अगर आप अफगानिस्तान से राइट में उतरेंगे तो चाइना आता है, लेकिन चाइना भारत के साथ बाउंड्री साझा करता है, लेकिन चाइना जो है साउथ एशिया का हिस्सा नहीं है, वो सेंट्रल एशिया का हिस्सा है।
ठीक है, सॉरी ईस्ट एशिया का हिस्सा है, ठीक है। तो इंडिया, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, फिर चाइना को छोड़ दीजिए, फिर आप आएंगे नेपाल, नेपाल के आगे बढ़ेंगे तो आप भूटान, भूटान के आगे आएंगे तो आप बांग्लादेश, बांग्लादेश के नीचे आ जाइए एकदम नीचे श्रीलंका और मालदीव्स, और ईरान को भी आप साउथ एशिया के क्षेत्र में रख सकते हैं, ठीक है। अब अगर आते हैं हम यहाँ पर साउथ ईस्ट एशिया, ठीक है, तो ये नॉर्थ ऑफ ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया आपका नीचे है, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आपको साउथ ईस्ट एशिया मिलेगा, ठीक है। अब ये east of Bay of Bengal है, उधर से आप दबाएंगे तो उधर बे ऑफ बंगाल है, यानी इसके ईस्ट में बे ऑफ बंगाल पड़ता है, इसके साउथ में ऑस्ट्रेलिया पड़ता है, यहाँ साउथ ऑफ ईस्ट एशिया, ठीक है ना, साउथ ऑफ ईस्ट एशिया जो है ये पैसिफिक ओशियन पड़ता है। तो अगर आप नीचे की ओर जाएंगे तो आपको पैसिफिक ओशियन मिलेगा, दक्षिण में पैसिफिक ओशियन है और वेस्ट में आपको वेस्ट ऑफ पैसिफिक ओशियन के इधर नॉर्थ में ऑस्ट्रेलिया मिलेगा। तो एक बार आप इसको मैप पे देख लीजिएगा, ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पे क्लियर हो जाएंगी अगर मैप देख लेते हैं। और इसमें आने वाले देश जो हैं वो लमसम 18 देश हैं, लेकिन मैंने कुछ इंपॉर्टेंट देशों के नाम लिखे हैं जिनको हम हमेशा सुनते हैं और उनसे ज-, संबंधित जानकारी होना जरूरी है। तो देखिए जैसे कंबोडिया है, इंडोनेशिया है, लाओस है, मलेशिया है, म्यांमार है, फिलीपींस है, सिंगापुर है, तैमूर है, थाईलैंड है और वियतनाम है। तो आप यहाँ पर जैसे थाईलैंड अक्सर सुनते हैं, वियतनाम सुनते हैं, सिंगापुर सुनते हैं, फिलीपींस, म्यांमार, मलेशिया, तो ये सारे देश जितने हैं ये सब एशियन कंट्रीज़ हैं, ठीक है ना, ये सब एशियन कंट्रीज़ हैं, इनको आप ध्यान रखिएगा। इधर आ जाते हैं साउथ वेस्टर्न एशिया में। साउथ वेस्टर्न एशिया में ये जितने भी मुस्लिम देश, मतलब मैक्सिमम मुस्लिम देश आपको कहाँ मिलेंगे, साउथ वेस्टर्न एशिया के अंदर में मिलेंगे। तो अब देख लेते हैं जरा आप यहाँ पे कहाँ पे, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Oman, Iraq, Syria, Armenia, Turkey, Israel, Azerbaijan, Georgia, है ना, जॉर्जिया, टर्की और यमन और बहरीन। आप देखिए ये जितने भी हैं ना, ये जितने भी हैं आप मैक्सिमम इन कंट्रीज़ के अंदर इंडियंस वर्किंग है। आप सुनते भी होंगे कि फ़लाने कतर में है, फ़लाने कुवैत में है, ठीक है। और ये ज़्यादातर क्या दिखेगा आपको, ईस्टर्न यूपी या बिहार के लोग इन देशों के अंदर काम करने के लिए जाते हैं। तो ये सारे ही देश जितने हैं ये सारे हमारे कौन से हैं, एशियन कंट्रीज़ हैं। तो आपको क्या करना है, ये एशियन कंट्रीज़ की जितनी भी लिस्ट है ये आपको याद रखनी है। एक बार इसके गो थ्रू हो जाइएगा और जैसे ही आप इनको याद रखेंगे आपके लिए एशियन कंट्रीज़ के बारे में पढ़ना आसान हो जाएगा। ऐसे ही हम आगे लेकर आएंगे, डिफरेंट कॉन्टिनेंट्स को लेकर आएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल जब हमने एशिया को शुरू किया है तो पहले हम एशिया को ख़त्म करेंगे, उसके बाद हम बाकी के कॉन्टिनेंट्स और उससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उस पर हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है ना। तो इसको आप एक बार अपने पास नोट डाउन भी बना लीजिएगा, इसको, अ, रजिस्टर में आप नोट डाउन कर सकते हैं ताकि आप एक दो बार देखेंगे तो ये सारी कंट्रीज आपको याद हो जाएंगी। तो इस वीडियो का मेन मोटो ये था कि आप एशियन कंट्रीज़ के बारे में जान लें, ठीक है। तो आप इसको देख लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।